जीवन का आनंद लेना एक आवश्यक विषय। वाणीपीडिया से आत्म साक्षात्कार के खोज में व्यक्ति को मन और इंद्रियों को नियंत्रित करने और मन को स्वयं पर केंद्रित करने के लिए कई नियमों और विनियमों का पालन करना पड़ता है। ये सभी प्रक्रियाएं बहुत कठिन हैं, जहर की तरह कड़वी हैं, लेकिन यदि कोई नियमों का पालन करने में सफल हो जाता है और दिव्य स्थिति में आ जाता है, तो वह वास्तविक अमृत पीना शुरू कर देता है और वह जीवन का आनंद लेता है। srila prabhupada की पुस्तकें, व्याख्यान, वार्तालाप और पत्र इस आवश्यक विषय की व्यापक प्रस्तुति प्रदान करते हैं, जैसा कि वाणी कोट्स एंजॉइंग लाइफ श्रेणी में देखा गया है। उनकी पुस्तकों का एक परिचय निम्नलिखित आठ उद्धरणों में दिया गया है। srila prabhupada की पुस्तकों से उद्धरण। जब कोई मनुष्य अनुचित तरीकों से धन कमाता है और उस धन से अपने परिवार तथा अपना भरण पोषण करता है, तो उस धन का उपभोग तो परिवार के कई सदस्य करते हैं, परंतु वह अकेला ही नरक में जाता है। जो व्यक्ति पैसा कमाकर या दूसरे के जीवन से ईर्ष्या करके जीवन का आनंद लेता है और जो परिवार और दोस्तों के साथ आनंद लेता है, उसे ऐसे हिंसक और अवैध जीवन से उत्पन्न पापूर्ण प्रतिक्रियाओं का अकेले ही आनंद लेना होगा। श्रीमद् भागवत तीन दशमलव तीन शून्य इकतीस। जिस प्रकार एक मेमना शेर की उपस्थिति में जीवन का आनंद नहीं ले सकता, उसी प्रकार हमारी इच्छा के बिना स्वर्ग में राजा इंद्र के नेतृत्व में देवताओं के लिए भी जीवन में आनंद पाना संभव नहीं है। सामान्य मनुष्यों की तो बात ही क्या करें। वास्तव में कुरुवंश के सदस्य अपने ऐश्वर्य, राज्य, अभिजात वर्ग, पारिवारिक परंपरा, महान योद्धाओं, परिवार के सदस्यों और विशाल विस्तृत साम्राज्य के कारण बहुत फूले हुए थे। कृष्ण पुस्तक अध्याय अड़सठ कपिल मुनि का उल्लेख है कि जो लोग पृथ्वी पर सकाम गतिविधियों और यज्ञ विधियों में विशेषज्ञ हैं, वे मृत्यु के बाद चंद्रमा को प्राप्त होते हैं। ये श्रेष्ठ आत्माएं लगभग दस हजार वर्षों तक चंद्रमा पर रहती हैं, देवगणना के अनुसार, और सोमरस पीकर जीवन का आनंद लेती हैं। वे अंततः पृथ्वी पर लौट आते हैं। bhagavad gita आठ दशमलव दो पाँच। जो व्यक्ति सही स्रोत से सीधे कृष्ण से गीता सुनता है, उसे पूर्ण कृष्ण चेतना प्राप्त होती है। कृष्ण चेतना का परिणाम ये है कि व्यक्ति तेजी से प्रबुद्ध हो जाता है और वह न केवल कुछ समय के लिए बल्कि हर पल रोमांच के साथ जीवन का आनंद लेता है। श्रीमद् भागवत अठारह दशमलव सात छः। कोई भी जीवित इकाई स्वतंत्र नहीं है, सभी परमेश्वर की दया पर निर्भर हैं। इसलिए वैदिक निर्देश यह है कि व्यक्ति को सर्वोच्च नेता भगवान के व्यक्तित्व के निर्देशन में जीवन का आनंद लेना चाहिए। ईशोपनिषद जैसे वैदिक साहित्य निर्देश देते हैं कि चूंकि सब कुछ भगवान के परम व्यक्तित्व का है, इसलिए किसी को दूसरे की संपत्ति पर अतिक्रमण नहीं करना चाहिए, बल्कि अपने व्यक्तिगत आवंटन का आनंद लेना चाहिए।
श्रीमद्भागवत तीन दशमलव दो एक सोलह। भक्ति प्रक्रिया दूसरों से बिल्कुल अलग है। भगवान की प्रेमपूर्ण सेवा में अपनी इंद्रियों को संलग्न करके भगवान को प्रसन्न करने के लिए काम करने से भक्त तुरंत दिव्य मंच पर स्थित हो जाता है और वह असीमित आनंदमय जीवन का आनंद लेता है। श्रीमद्भागवत चार दशमलव एक एक चौदह। वे अपनी आर्थिक स्थिति को विकसित करके भौतिक जीवन का आनंद ले सकते हैं। इसलिए भौतिकवादी व्यक्ति उन उन्नत प्रक्रियाओं में रुचि रखते हैं जिन्हें त्रैवर्गिका कहा जाता है। त्रय का अर्थ है तीन, वर्गिका का अर्थ है उत्थानकारी प्रक्रियाएं। ऐसे भौतिकवादी व्यक्ति कभी भी भगवान की ओर आकर्षित नहीं होते हैं, बल्कि वे उसके प्रति विरोधी हैं। श्रीमद्भागवत तीन दशमलव तीन दो अठारह। वास्तव में एक भक्त को गृहस्थ जीवन के प्रति कोई आकर्षण नहीं होता, लेकिन आश्चर्य की बात यह है कि राजा प्रियव्रत ने गृहस्थ जीवन का भरपूर आनंद लिया। कोई यह तर्क कर सकता है, गृहस्थ जीवन का आनंद लेना गलत क्यों है? इसका उत्तर ये है कि गृहस्थ जीवन में व्यक्ति सकाम कर्मों के परिणामों से बंध जाता है। गृहस्थ जीवन का सार इंद्रिय भोग है और जब तक कोई अपने में तल्लीन रहता है, इंद्रिय सुख के लिए कड़ी मेहनत करने में मन सकाम गतिविधियों की प्रतिक्रियाओं से बंध जाता है। श्रीमद्भागवत पाँच दशमलव एक एक।